नई सरकार में विधान सभा की रंगत भी बदली नजर आई जादतर मंत्री और विधायक भगवा रंग में रंगे नजर आए कभी सफेद खादी को राजनीती की पहचान समझा जाता था लेकिन अब इसकी जगा भगवा ने लिली है भवन वही है, कुरसिया वही है, बदले हैं तो सिर्फ इस पर बैठने वाले लोग और उनके कपड़े का रंग यूपी विधान सभा के स्पीकर चुने गए हिर्दर नारान दिक्षित के सम्मान में सीम योगी ने अपना पहला भाशन दिया उन्होंने अपने पहले संबोधन में विपक्ष से सहयोग मांगा और आशवासन दिया कि सरकार विपक्ष से भेदभाव नहीं करेगी लोग तंत्र में कहीं भी ये न लगे कि हमारे साथ रहे दबाओ है क्योंकि हम विपक्स के हैं इस प्रकार की इस्तिती न होने पाए हम लोग इस बात के लिए मैं पूरी मजबूती के साथ पूरे सदन को अस्वस्त करता हूँ कि यह सरकार इस जिश्टी से आपके मात तरसन मे कहीं भी इस प्रकार की बातों को सामने नहीं आने देगी सीम योगी ने कहा कि चुनावों के दौरान पक्ष और विपक्ष ने एक दूसरे पर जम कर आरोप लगाए लेकिन अब इन सब को पीछे चोड़कर यूपी के विकास के लिए सब को मिल कर काम करना है हम लोग चुनाव लड़कर के आते हैं चुनावी मंचों पर हम लोग एक दूसरे के प्रती अनेक प्रकार के बांगबाड़ों से प्रहार करते हैं लेकिन सदन कम से कम इस प्रकार के बातों से दूर रह करके उत्तरबेस की बाइस करोड़ जनता के बारे में सोच सके सीम योगी ने विपक्ष से अपील की कि जैसे विधान सभा के अध्यक्ष पत पर हिर्दय नारान दिक्षित का सर व समत्ती से चैन हुआ है ठीक वैसे ही राज्जी के विकास के लिए सभी पार्टियां मिल कर काम करें एक आदर से विधान सभा के रूप में अपना स्थान बनाएगी और तरक्षित को अंदेश के अग्रणी राज्जों में स्थाके जवर्णी में सफल होंगी